हो गई बहुत बड़ी भविष्यवाणी अमेरिका में टीम इंडिया का T20 वर्ल्ड कप जीतना हुआ कंफर्म, चैंपियन बनने से नहीं रोक सकती अब कोई भी ताकत। पाँच ऐसे कारण जिनकी वजह से टीम इंडिया ही जीतेगी T20 world cup, Pakistan, England समेत सभी बड़ी टीमों के फूले हाथ पांव। आखिर कौन सी है पाँच बड़ी वजह जो टीम इंडिया को बनाएगी चैंपियन? किसी और टीम के पास नहीं ऐसी ताकत, क्या है रोहित शर्मा का सीक्रेट प्लान? अमेरिका वेस्टइंडीज की मेजबानी में शुरू हो रहे T20 वर्ल्ड कप में सभी टीमें जीतने का दावा कर रही हैं, लेकिन किसी के पास रोहित शर्मा के पाँच सीक्रेट प्लान का कोई तोड़ नहीं है, जिसकी वजह से क्रिकेट पंडितों ने टीम इंडिया को इस बार का विजेता घोषित कर दिया। इस बात को सुनने के बाद हर किसी के मन में सवाल उठेगा कि आखिर रोहित शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया वो कौन से पाँच प्लान के तहत काम कर रही है, जिसको लेकर विश्व भर की टीम परेशान है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, पाकिस्तान जैसी मजबूत टीमों के पास टीम इंडिया का नहीं है कोई भी तोड़। आज हम आपको बताएँगे वो पाँच बड़े कारण जो टीम इंडिया को चैंपियन बनाने के लिए अहम साबित होंगे। टीम के सिलेक्शन से ही हो गया था कंफर्म, आखिर रोहित शर्मा क्या करना चाहते हैं। पहला और सबसे बड़ा कारण है अमेरिका वेस्टइंडीज की पिच, जिस पर सिर्फ और सिर्फ भारतीय गेंदबाजों का बोलबाला होगा, जबकि किसी टीम के पास ऐसे गेंदबाज हैं ही नहीं जो अमेरिका की टर्निंग पिच पर जादू दिखा सके। वहीं टीम इंडिया कुलदीप, चहल, अक्षर, जडेजा जैसे खतरनाक स्पिन गेंदबाजों के साथ वर्ल्ड कप में उतर रही है, जो बल्लेबाजी भी करना जानते हैं। इसी वजह से टीम इंडिया को इस वर्ल्ड कप का सबसे बड़ा दावेदार माना जा रहा है, जबकि किसी भी बड़ी टीम के पास इन चारों के जैसा कोई भी गेंदबाज नहीं है जो अमेरिका के टर्निंग पिच पर बल्लेबाजों को नचा सके। दूसरा कारण है टीम इंडिया का स्पिन के खिलाफ अच्छा प्रदर्शन। अगर भारतीय बल्लेबाजों की बात की जाए तो वो स्पिन के खिलाफ काफी अच्छा खेलते हैं, जबकि इंग्लैंड, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज स्पिनर के सामने संघर्ष करते नजर आते हैं, जबकि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के पास ढंग के स्पिन गेंदबाज नहीं है जिससे आठ ओवर करवाया जा सके। तीसरा कारण टीम इंडिया के पास आठवें नंबर तक दमदार बल्लेबाज है, जिसमें ऑलराउंडर के रूप में हार्दिक पांड्या, शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल जैसे मैच विनर मौजूद हैं। इन खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस टर्निंग पॉइंट साबित होगी, जो गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी उसी रंग में करते नजर आते हैं। टीम इंडिया के चैंपियन बनने की चौथी वजह है सूर्य कुमार यादव, जो टी ट्वेंटी में फिलहाल नंबर वन पर है, जिनके बल्ले के गरजने के बाद दुनिया के सभी गेंदबाज खामोश हो जाते हैं। ऐसे में सूर्य कुमार यादव अगर अपनी लय में खेलेंगे तो दुनिया के सभी गेंदबाजी आक्रमण को ध्वस्त करके रख देंगे, जो पहले भी कई बार कर चुके हैं। टीम इंडिया के चैंपियन बनने का पांचवा और अहम कारण है आईपीएल, जिसमें टीम इंडिया लगातार दो महीने से टी ट्वेंटी मैच खेल रही है और इस लीग में दुनिया भर के गेंदबाज और बल्लेबाजों को खेल रही है। इसी वजह से टीम इंडिया इन खिलाड़ियों के खिलाफ बेहतर प्रदर्शन करती नजर आएगी, क्योंकि रोहित आर्मी को सभी की कमजोरी पता हो गई है, किस गेंदबाज के खिलाफ किस तरह बल्लेबाजी करनी है और कौन से बल्लेबाज को किस तरह आउट करना है, दुनिया के खतरनाक बल्लेबाजों को कौन से जाल में फंसाना है, ये रोहित शर्मा बखूबी जान गए। इन्हीं पांच कारणों से क्रिकेट पंडित अब टीम इंडिया को चैंपियन बनता देख रहे हैं। T20 वर्ल्ड कप जीतकर टीम इंडिया का कई साल का सूखा रोहित शर्मा की कप्तानी में खत्म हो सकता है। जब टीम इंडिया इस वर्ल्ड कप में उतरेगी तो उसका मनोबल काफी ऊंचा होगा, जबकि टीम इंडिया के सामने विश्व भर की टीम बौनी नजर आएगी और टीम इंडिया को इस बार चैंपियन बनने से दुनिया रोक नहीं पाएगी।